नमस्कार साथियों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हम आपको बताने वाले हैं shuttering के काम के बारे में। अगर आप एक कॉन्ट्रैक्टर हैं, अगर आप civil engineering कर रहे हैं, स्टूडेंट हैं या फिर आप जो है अपना घर बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आज इस वीडियो में दी जाने वाली जानकारी आपके लिए बेहद ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अक्सर घर बनाते समय बहुत सारे लोग जो हैं वो shuttering का काम अच्छे से नहीं करते और इसकी वजह से इन फ्यूचर छत से पानी टपकता है, आपके घर में सीलन जैसी समस्या और क्रैक जैसी समस्या जो है वो आ जाती है। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से आपको shuttering का काम करवाना है, कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपके घर में किसी भी तरह की कोई भी समस्या इन फ्यूचर ना आए। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। मैं हूं अविनाश शर्मा, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पॉजिटिव Builders में। साथियों, जैसे ही आप shuttering का काम शुरू करते हैं आपको हमेशा ध्यान देना है shuttering की क्वालिटी के ऊपर। आपकी shuttering की क्वालिटी अगर अच्छी होगी तभी आपकी slab का सरफेस जो है वो अच्छा दिखेगा, आपकी सीलिंग जो है shuttering निकालने के बाद अच्छी दिखेगी और उसमें किसी भी तरह की कोई भी क्रैक जो है या फिर लेवल से जुड़ी समस्या नहीं होगी। तो आप जो है वो अच्छी क्वालिटी के मटेरियल का ही इस्तेमाल करें। आपकी shuttering चाहे लकड़ी की हो, वुड की shuttering है, स्टील की shuttering है, आपको shuttering करते समय लेवल का हमेशा ध्यान देना है कि आपके beam के सोफिट जो होते हैं उनका लेवल और आपके जो shuttering है, जो slab की shuttering है उसका लेवल जो है वो एक बराबर होना चाहिए, समान होना चाहिए। इसी के साथ जो है वो आप अलाइनमेंट देखेंगे बीम्स की, आपकी बिल्कुल beam जो है वो सीधे होनी चाहिए। इसी के साथ जो है वो डेप्थ जो है वो beam की सही होनी चाहिए एज पर ड्राइंग। आप उसकी विड्थ को ज़रूर चेक करें, विड्थ आपकी जो ड्राइंग की है वो ड्राइंग के अनुसार जो है वो होनी चाहिए। तो ये सारी डायमेंशन जो है वो एज पर ड्राइंग होनी चाहिए। आपको जो है वो समय समय पर चेक करते रहना है shuttering के लेवल को, अलाइनमेंट को, वर्टिकलिटी को आप जो है वो ज़रूर चेक करें। इसी के साथ आज जो इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं, जो अक्सर लोग बड़ी गलती करते हैं, मैं आपको बता देता हूं। जब भी आप जो है वो shuttering का काम पूरा कर लेते हैं तो आपने देखा होगा लकड़ी की shuttering हो या फिर आपके स्टील की shuttering है, आपके बोर्ड के बीच में या फिर स्टील की प्लेट के बीच में जो है वो गैप रह जाते हैं। साथियों, अगर आप इन गैप के ऊपर जो है वो shuttering टेप का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जो सीमेंट की स्लरी है वो आपकी इन गैप से बाहर निकल जाएगी और जैसे ही concrete से सीमेंट स्लरी बाहर निकलेगी आपके slab की मजबूती या फिर आपके घर की मजबूती खतरे में पड़ सकती है। तो आप नीट एंड क्लीन काम करें, आपके shuttering का सरफेस जो है वो क्लीन होना चाहिए और जो गैप है उन्हें अच्छे से फिल कर लीजिए।
या फिर उसके ऊपर जो है वो आप shuttering टेप की मदद से उन्हें जो है वो बंद कर दीजिए, ताकि सीमेंट जो है या फिर सीमेंट स्लरी जो है वो आपकी कंक्रीट से बाहर ना निकले, लीकेज ना हो सीमेंट स्लरी की। अगर सीमेंट स्लरी जो है वो बाहर निकल जाएगी तो बहुत सारी समस्या जो है वो आपके घर में इन फ्यूचर आ सकती है। सीलन जैसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है, हनी कॉम्बिंग जैसी समस्या आ सकती है। तो आप जो है वो इस बात का ध्यान रखें कि shuttering में जो गैप रहते हैं उनके ऊपर आपको shuttering टेप का इस्तेमाल करना है और वाटर टाइट shuttering जो है वो करनी है। इसी के साथ ज़्यादा गैप जो है वो आपके बीम्स में रहते हैं। आप जब column के साथ सोफिट को अटैच करते हैं तो beam के सोफिट को अच्छे से टाइट करिए column की कंक्रीट के साथ, ताकि सीमेंट स्लरी जो है वो किसी भी रास्ते से बाहर ना निकले। अब मैं आपको यहाँ दिखाने जा रहा हूँ, देखिए आपको मैंने वुड की shuttering दिखाई है, यहाँ पर मैं स्टील की shuttering भी आपको दिखा रहा हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही shuttering का काम पूरा हुआ और shuttering प्लेट के बीच में जितने भी गैप थे तो shuttering टेप का इस्तेमाल करके उन उन गैप्स को जो है वो बंद कर दिया गया है ताकि वाटर टाइट shuttering हो सके। इसी के साथ महत्वपूर्ण बात यहाँ पर एक और है जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है। आप अगर shuttering के सरफेस पर ध्यान देंगे तो आपको यहाँ पर जो है वो shuttering ऑयल लगाया है, इस बात को भी नोटिस करिए। आपको जो है वो हमेशा shuttering करने के बाद जैसे ही आप shuttering टेप लगा लेते हैं, सबसे पहले shuttering टेप लगानी है। ऑयल अगर आप पहले shuttering ऑयल पहले लगाएंगे तो बाद में जो है वो shuttering टेप नहीं चिपकेगी, ऑयल के ऊपर जो है वो shuttering टेप नहीं चिपक पाएगी। तो आपको क्या करना है कि पहले जो है वो टेप लगा लेनी है और उसके बाद जो है वो आपको shuttering ऑयल लगाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप पुरानी गाड़ियों का जो इंजन ऑयल होता है उसे भी लगा सकते हैं ताकि कंक्रीट जो है वो आपकी shuttering के साथ ना चिपके और जब आप shuttering को निकालें, रिमूव करें तो shuttering जो है वो आसानी से निकल जाए। आपकी कंक्रीट के साथ जो है वो shuttering प्लेट्स या फिर आपके वुड के जो वुड हैं वो आपस में नहीं चिपकेंगे, आसानी होगी shuttering निकालने में। तो आपको shuttering टेप जो है वो बीम्स में, आपको slab के सरफेस के जो shuttering आपने की है वहाँ पर हर जगह जहाँ पर जो है वो गैप है shuttering के बीच में, वहाँ पर shuttering टेप से आप जो है उन गैप को कवर कर दीजिए। इस तरह से अगर आप shuttering करेंगे तो आपके घर में कभी भी सीलन जैसी समस्या नहीं आएगी, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और shuttering ऑयल का ज़रूर इस्तेमाल करें। shuttering ऑयल से आपके जो shuttering मटेरियल है वो ख़राब नहीं होता है, जंग नहीं लगता है। अगर स्टील का है और वुड का है तो पानी से बचा रहता है। तो इसमें कॉन्ट्रैक्टर का भी फ़ायदा है और ओनर का भी फ़ायदा है। तो बहुत सारी ऐसी जानकारी हैं जो मैंने आपको जो है वो अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से देनी है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारे यूट्यूब परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल पॉजिटिव Builder को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो बहुत सारी ऐसी construction की जानकारी है। अगर मैं आपको बताऊं कि नीचे जो प्रोप्स लगी हुई हैं उनके बारे में भी बता देता हूं, तो वो भी प्रोप्स आपकी जो है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, vertical होनी चाहिए। आपको जो है वो प्रोप अच्छे से लगानी है। उनके डाया जो है, अगर वुड की प्रोप्स हैं तो डाया अच्छा होना चाहिए, बहुत पतली प्रोप्स नहीं होनी चाहिए। अगर स्टील की हैं तब भी आपको ध्यान देना है कि अच्छे से जो है वो प्रोप आ, लगाई गई हैं, उनके ऊपर भी ध्यान दीजिएगा। इसी के साथ जो है वो आप शटरिंग जब निकालेंगे तो आपको शटरिंग निकालते समय किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या नहीं होगी, अगर आप जो है वो इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं। आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो पॉजिटिव Builder यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी तरह की जानकारी के लिए आप पॉजिटिव Builder यूट्यूब चैनल के साथ बने रहें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।